गुरुवर्चन देवजी माराज बक्षिशकर देहन सद्वर सचे पाथशा जी केंदने पई प्रापत मानुख देहरिया गोबिंद मिलन की एह तरी बरिया सानु सारया नुही उस परी पूरन प्रमात्मा ने मनुखा जनम बक्षिश कीता है यह मनुखा जनम सानु क्यों मिलया है इस जनम देविच आके असी करना की है सद्वर सचे पाथशा जी मनुख दा मक्सद मनुख दे सामने रख दें तू संसारते किस वास्ते आया है क्योंकि जे सानु मक्सद दा नहीं पता तो बे मक्सद कीता होया कम साड़ा व्यर्थ चला जानदा है वो फिर किसे टिकाने ते नहीं लगदा है जैसे बंदा चलदा ते बहुत है पर जे मक्सद ना होए तो फिर उके दरे पौँचदा नहीं है क्योंकि ऐसी अपना मक्सद नहीं रख दानुख चल दे ते ऐसी बहुत आँ पर क्योंकि मक्सद नहीं है तो कोई टिकाना मी नहीं मिलदा सानू सद्गुर सच्य पाच्छा जी गुरु अर्जन देजी मारज के दने पई परापत मानुक दे हो रिया गोबिंद मिलन की इह तेरी बरिया उस गोबिंद नो परी पूरन प्रमातमानों मिलन वास्ते बरिया बरिया के दने चांस नो इते नो एक चांस मिलिया है एक आउसर मिलिया है इस सद्गुर केंद ने इस गोबंद दी तो इस जीवन देविच प्राप्ती करनी है यह तेरे जीवन दा मकसद है और जे तू इस जीवन विच आके मनुखा जनम प्राप्त करके इस प्रमात्मादी प्राप्ती नहीं कर सक्या तो सद्गुर्ण सच्चे पात्षा जी केंदने इस वार जो तैनू चांस मिले है अगली वार हो सकदा यो तैनू ना मिले क्योंकि एक चांस मिले है सानू सद्गुर्ण केंदने एह तेरा आवसर एह तेरी बार गट बीतर तू देख विचार गट बीतर अपने हिर्दे विच विचार के देख ये तैनू एक आवसर मिले है एक चांस मिले है संसार दे विच आके मनुखनू कई चांस मिल दे हनू कोई चीज साड़े हत्तों निकल जाए असी उसनू फिर प्रापत कर सकदे है मकान साड़े हत्तों चला गया असी उसनू फिर प्रापत कर लेंदे है कारो बार साड़ा चला जाए असी उसनू फिर प्रापत कर लेंदे है पर माराज सचे पात्साजी के नने जे तेरा ये मनुखा जीवन चला गया ये फिर तेरे हाथ विच आउन वाला नहीं है ए तेरा आउसर ए तेरी बार काट पीतर तू देख विचार ये तैनू एक चांस मिलिया है उस गोबिन दे प्रापती वास्ते जे तू अपने मकसद विच कामियाब नहीं होंदा तो सद्कुर केंद ने इस आउसर ते गलती होगी इस पौड़ी ते जो नर चुके आए जाए दुख पाएंदा जेड़ा भी इस पौड़ी ते चड़के जैसे मनुखा जनम सानू मिलिया चौरासी लख पौड़ीया पार करके चौरासी लख जून उपाई रिजक दिया सब हों को तदिका गरबाणी में केंदिये चौरासी लख जूना मनिया गिया है एक एक जून दे विच पता नहीं कितना समा सी बतीच करके आए हैं इस मनुखा जनम दे विच असी पौँचे हैं साड़ा आखरी चांस है इस साड़ी आखरी पौड़ी है समने प्रमातमा हैं जैसे कोई पौड़ियां चड़के उपर चड़दावे समने दरवाज्या खोल देओ ते अंदर फिर प्रवेश मिल जानदा है मनुखा जनम दे विच आखे असी प्रमातमा दी प्राप्ति कर सक दे हैं पर जे असी इस जनम विच आके इस प्रवदी प्राप्ति ना कर सके तो सद्गुर केंदने इस पौड़ी ते जो नर चूके आए जाए दुख पाएंदा जेड़ा भी इस पौड़ी तो चूक गया है जैसे इसी पौड़ीयां चड़दे हैं आखरी पौड़ी ते जाके साड़ा पैर फिसल जावे असी फिर थले डिगांगे जितने पौड़ीयां असी चड़के गये हैं शानू वापस चड़निया पैरियांगे इस मनुखा जनम एक एक पौड़ी एक एक जून विच्चों पार करके असी इस मनुखा देही तक पहुचे हैं सद्गुर केंद ने इस मनुक्खा देही नू देवतेवी लोच देहन इस देही को सिम्रे देव सो देही पाज हर की सेव देवतेवी अरदासना करदेन कि किदरे सानू मनुक्खा जनम मिल जावे मनुक्खा जनम है बड़ा कीमती है पर असी इस दी कीमत नू समझा नहीं है पगत कबीर जी चे किनने जेडा मनुखा जनम तैनू प्रापत होया है इस वार हो सकद है अगली वार तैनू मिलेई ना अगली वार तैनू प्रापत ना होगे तानच चला जाए असी फिर प्रापत कर लेनिया मकान चला गया है असी फिर प्रापत कर लेनिया कारोबार चला जानदा है असी फिर मेनत करके उसनों हासल कर लेनिया पर सद्गुर जी दी बाणी कबीर साब जी दी बाणी बक्षिश कर दी है सद्गुर केंदने मनुका जनम हो सकता है तैनों दुबारा ना ही मिले कबीर मानुक जनम दुलंब है होए ना बारे बार जूँ बन फल पाके पुएं गिरे बहर ना लागे डार कबीर सब केंदने जिस तरह किसे द्रखत नालों फल पाक के तोट जाए वो फल फिर दुबारा द्रखता नालनी लग दे हन उन्हों फिर एक बड़ी लंबी यात्रा करनी पैंदी है मनुका जनम वी सानु प्रापत होया है असीस मनुका जनम नो प्रापत करके अगर प्रमातमादी प्रापती ना कर सके तो समझ लो कि दुबारा सानु ये मनुखा जनम प्रापत होना बड़ा ओखा है मानुख जनम चिरंग काल पायो बड़े चिर्तो बाद ये साड़े हाथ वी चाया है दुबारा आउना है के ने आउना ये बड़ा मुश्कल है आखना मनुख जन्मनों प्रापत करके असी इस दी कीमत नो नी समझा है कितना कीमती है गुर्णानुख साथ दी जीवन वीची गाथा है पटना साथ दी पावन तरती थे सद्गुर्ण सचे पाथ्षा जी जदो पहुंचे सन मरदाने ने अख्या माराज पोख लगी है साख्य कार लिख देने गुर्णानुख साथ ने अपनी कोलों एक हीरा कड़ के मरदाने दे हत्विच रख दीता अख्या मरदाने इसनों बजार देविच वेच देई जो कुछ तैनों चाईद है ओ तु खरीद के लाया में पर वेचन तो पहले इतना जरूर याद रखी इस दी कीमत पो आलमी दूँ इदी कीमत पहले लो आलमी कितनी इस दी कीमत है फिर उस तो बाद इसनों देखे आमी आमी इसनों किदरे गवाना आमी गुर्णानक साथ सचे पाथचा जी ने एए हीरा मरदाने दे हाथ भी तराक देता है मरदाना लेके इसनों चल पे है कि दनी सब तो पहले एक सबजी वाले दी दुकान ते गया है सबजी वाले नुँ आखदा भी ऐ मैं वेचना जे तु खरीद लमें उन्हें आख़ा मैंनु इसनों खरीदन दा कोई शोक नहीं है एक चमकीला पत्थर ये ना पत्थर नु मैं की करना है और जे तु इसनों देञा ही चांना तो मैं तैनों दो चार मुलियां गाजरा दे सकदा इस तो जाजा नहीं दे सकदा है जड़ो समझना होए किसे चीज़ दी उदी कीमत फिर मुलियां गाजरा तो जाजा खुछ नहीं हों दी है आज मनुखदी कीमत भी गाजरा मूलियां तो वद कुछ भी नहीं है छोटी छोटी गलते मनुख़नों मार दिता जान दाए बजारां दे वीच कतल कर दिते जान देन की कीमत है एक मनुख़दी मरदाना सोच दाए मारज ने क्या सी भी इस दी कीमत लो आला पहले मरदाना इसनों लेके फिर होर अगली दुकान ते गया उसने भी एई जवाब देता है फिर होर दुकान ते गया किसे ने दस्यावी जिसनों तो इत्थे वेचना चांदा है इस दा ए बजार नहीं है तो इसनों जोहरी बजार दे विच लेके जा मर्दाना जाद इस हीरे नू जोहरी बजार विच लेके गया है सारे जोहरी देख के हरान हो गए कहने लगे बहुत कीमती है पर इस दी कीमत दा सानू मी नी पता कितना कीमती है साड़े सारे जोहरी दा एक चोधरी है सालस राए जोहरी तो इसनो उदे को लेके चल हो सकदा है वो इस दी कीमत दसे कितनी है मरदाना हीरा लेके उते पहुंच गया जदो मरदाने ने हीरा कड़ के सालस राइ जोरी दे सामने रखिया कि ने सालस राइ ने हाथ जोर लई चार सो रुपईए दी थैली परी होई इस हीरे दे अगे रख के नमसकार कीती मरदाने ने आखिया इस हीरे दी एक कीमत नहीं है के वल नजराना है चार सो रुपईए सिरफ नजराना है इस दा कीमत नहीं है इतना कीमती हीरा तैनू किसने दीता है तैनु पता है सारा पटना शहर अगर वेच जिता जावे तो इस दे कीमत पूरी नहीं कीती जा सकती है तो इसनु लेक कल्ला ही बजारदे वीच फिर्दा पे हैं किने दिता है तैनु एहीरा मर्दाना केंदा है जगत गुर्णानक स्री गुर्णानक देजी माराजी जो शेर तो बाहर बैठे है उनाने दिता है हीरा सालस राए केंदा है फिर मैंनो दर्शन करा उस तरे मर्दाना गुर्णानक साबनो लेके चल पया जदो सालस राए ने गुर्णानक साब दे दर्शन कीते ते अपने मान मेंच सोच दा है जिस तरह दा हीरा ये मर्दाना लेके आया है इस तरह दे हीरें दा अगर एक पहाड बना दिता जावे उना सारे हीरें दी चमक कठी कीती जावे जितनी चमक गुर्णानक साब दे चेरेते है उस हीरें दे पहाड दी चमक तो कुछ भी नहीं है जितनी चमक की ना हीरियां दी बनेगी उस तो लख़ए गुणा वाद चमक गुर्णानक साब दे चेरेते है सालस राय ने हाथ जोड के गुर्णानक साब दे चर्ना दे उपर अपना सीस रख्या अख्या माराज तुसी इतना कीमती हीरा अपने नोकर दे हत्विच दे दीता है तो अनू पता है इस दी कीमत कितनी है सद्गुर्ण के ने नहीं मैंनू नी पता है इस दी कीमत तू इस दी कीमत दा अंदाजा ला सकते है सालस राय केंदा है हाँ माराज मैंनो इस दी कीमत दा पता है मैं हीरें दा वपारी हाँ बड़े बड़े हीरे मैं खरीदे हन वेचे हन सद्गुर सचे पात्साजी केंदने तो दस इस दी कीमत कितनी है सालस राय केंदा है एक हीरा बहुत कीमती है इस दी कीमत लाई नहीं जा सकती सारा पटना शेर वेच दी ता जाए तो इस दी कीमत पूरी नहीं होंदी यह हीरा बेश कीमती है गुर्णानक सामारा सचे पार्चा केंदा ने जेडा परमातमा ने तैनू हीरा दिता है कदी तो उस दी वी कीमत लाई है सालस राय केंदा केड़ा हीरा दिता है प्रमातमाने मैं ते काच दे हीरें दा वपार करदा इस दी कीमत भी जानदा इस दा मैं लेंडेन भी कर सकदा पर उस प्रमातमाने केड़ा हीरा मैंनू दिता है ये ते मैंनो आई तक पता ही नहीं लगा है गुर्णारिक साव ने उत्ते पिर शबद उचारन कीता है रैन गवाई सोए के दिवस गवाया खाए हीरे जैसा जनम है कोड़ी बदले जाए सद्गुर जी सालस राइनों समझान देने ये मनुखा जनम साड़ा बहुती अनमौल जनम है किदरे कोड़ीयां बदले संसार दे कार विहार करदेया किदरे वियर्थ ना चला जाए सुबसरी गुरु अरद्यंदेजी माराज बक्षिश करदेने पई प्रापत मनुख दे हुरिया गुबिंद मिलन की एह तेरी बरिया अबर काज तेरे कितेना काम मिल साद संगत पजकेवल नाम सद संग विचा के अपने इस जीवन सफल करो ताकि परमातमा दिसानु प्रापती हो सके ये नहीं कर सकांगे तो जम जम मरे मरे फिर जम्मे बहुत सजाए पयाँ देश लम्मे एक लम्बी सजा सादे वास्ते फिर त्यार है सद गुर मेरामत करन सद संगत करके अपने जीवन सफल कर सकीए उल्लाच कांशमा वाई गुर जी कार खाल सा झाल सा बाहँ थाई गुर जीवन करनो कैंतर जी नहीं है एक वाई ड्यारन Qadar चने लोस्फेख। भेरामत करना कर्भिया तो एक मस्थेख जी एकात जाफेख रहत24